हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT की बाजार पर। दोस्तों आज काफ़ी इंपॉर्टेंट दिन है Aeroflex ipo में, जिस जिसने अप्लाई किया था, क्योंकि आज दोस्तों Aeroflex industries का अलॉटमेंट आउट होता हुआ देखने को मिलेगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या एस्टिमेटेड टाइम है जहां पर आपको अलॉटमेंट मिलता हुआ देखने को मिलेगा, और 3 से 4 ऐसे मेथड बताऊंगा जिसके थ्रू आप अपना अलॉटमेंट आसानी से चेक कर सकते हो और क्या करंट ग्रे मार्केट चल रही है। सारी जानकारी इस एक ही वीडियो में आपको मिलती हुई देखने को मिल जाएगी, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। वीडियो अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके जरूर जाकर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं यहाँ पर। तो फ्रेंड्स अलॉटमेंट से पहले बता देता हूँ आपको 34 टाइम से आईपीओ भरा था। That means कि दोस्तों साइट बफर होने के, साइट अटकने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई है। इसलिए अलॉटमेंट जो टाइम है, क्योंकि प्रीवियसली ऐसे काफ़ी सारे आईपीओज आए, चाहे वो नेटवेब टेक्नोलॉजीज हो या फिर अदर आईपीओज हो जिनमें अच्छा खासा सब्सक्रिप्शन देखने को मिला था, उनकी ग्रे मार्केट ज़रूर आपको अटकती हुई देखने को, मतलब वेबसाइट जो थी वो आपको ज़रूर अटकती हुई देखने को मिली थी। जो टाइमिंग निकल कर आ रहा है दोस्तों अलॉटमेंट का, वो दोस्तों लगभग दोस्तों 8 से 10 बजे के बीच में आता हुआ देखने को मिल रहा है। प्रीवियस ट्रेंड्स के बेसिस पर आपको बता रहा हूँ कि लास्ट टाइम भी जब ऐसे आईपीओज आए थे तो उनका अलॉटमेंट इसी टाइम फ्रेम के बीच में आया था। तो 8 से 10 बजे के बीच में डेफिनेटली आप अपना अलॉटमेंट चेक कर लीजिएगा। एंड जो अब रिफंड्स की बात करें तो दोस्तों कल आपके अकाउंट्स में रिफंड्स आज आ जाएंगे। उसके बाद जो शेयर्स है 31 को आते हुए देखने को मिलेंगे और 31 को इस आईपीओ की आपको लिस्टिंग होती हुई देखने को मिलेगी। तो ये आप टाइम टेबल बचता हुआ देखने को मिल रहा है। कैसे आपको चेक करना है दोस्तों, इस आईपीओ का रजिस्टर है link in time. Link in time की वेबसाइट पर आपको जाना है। कैसे जाना है, गूगल पर सर्च करना है लिंक इन टाइम आईपीओ या फिर link in time allotment status, कोई सा भी आप क्लिक करेंगे वैसे ऐसा इंटरफेस ओपन आपको होता हुआ देखने को मिलेगा जहां पर link in time India private limited लिखा होगा। एंड यहां पर आपको क्लिक करना है फर्स्ट लिंक पर। जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा जहां पर आपको ड्रॉप डाउन बटन पर जाना है और अपना आईपीओ जो है Aeroflex industries उसको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आप अपना पैन नंबर डाल सकते हैं, एप्लीकेशन नंबर डाल सकते हैं और डीपी क्लाइंट दे सकते हैं। इन तीनों में से कोई सा भी आप डालिएगा और एट the end आपको सबमिट या फिर सर्च पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको मालूम पड़ जाएगा कि अलॉटमेंट लगा है कि नहीं लगा है। ये तो दोस्तों सिंपल बेसिक तरीका हो गया। अब सेकंड मेथड की बात करें तो दोस्तों वो है एसएमएस। जी हाँ दोस्तों, आपके एसएमएस पर आप फोकस करिएगा। आपके बैंक अकाउंट से आपका एसएमएस आ सकता है। अगर डेबिट का एसएमएस आ गया that means आपको अलॉटमेंट लग चुका है। लेकिन अगर ऐसा एसएमएस आता है कि आपके पैसे आपके बैंक अकाउंट्स में रिफंड हो चुके हैं, क्रेडिट हो चुके हैं, that means आपको अलॉटमेंट नहीं लगा है। तो इस बात का आप खास तौर पर ध्यान रखिएगा दोस्तों, रिफंड का भी अगर एसएमएस आ गया that means आपको अलॉटमेंट नहीं लगा है। एंड उसके बाद अगर अपन बात करें डेबिट एंड क्रेडिट की, तो दोस्तों आप अपना बैंक बैलेंस चेक कर सकते हैं। अगर बैंक बैलेंस वापस से दिखा रहा है आपके जो पैसे लगाए थे एरोफ्लेक्स में वो पैसा आपके बैंक में फिर दिखा रहा है, that means आपको अलॉटमेंट नहीं लगा है। लेकिन अगर आपके यूपीआई मैंडेट में आ रहा है सक्सेसफुली पैसे क्रेडिट हो चुके हैं, डेबिट हो चुके हैं एंड आपके जो फंड है वो अनब्लॉक हो चुका है, डेफिनेटली दोस्तों ये सब तरीके हैं, इनके थ्रू आप अपना अलॉटमेंट आसानी से चेक कर सकते हो। और मेजरली अगर इस टाइम फ्रेम के बीच में नहीं आया 8 से 10 बजे के बीच में, तो अलॉटमेंट की जो प्रक्रिया है वो मिडनाइट होती हुई देखने को मिलेगी और अगले दिन आप सुबह सुबह अपना अलॉटमेंट आसानी से चेक कर सकते हैं, इसलिए आप पैनिक ना करिएगा। अब अगर बात करें ग्रे मार्केट की दोस्तों, तो आज का बाजार देख लेते हैं। उससे पहले तो आज का बाजार डेफिनेटली दोस्तों अभी तो काफ़ी अच्छी तेज़ी में ट्रेड कर रहा है। कल भी दोस्तों तेज़ी थी, आज भी बाजार में तेज़ी है, लेकिन ग्रे मार्केट जो है दोस्तों वो अभी तक स्टेबल रहती हुई देखने को मिल रही है। I think so कल भी जब मैंने वीडियो बनाया था तब सेवेंटी रुपीज़ थी और आज भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर चित्तौड़गढ़ की वेबसाइट पर सत्तर रुपये, आई चाणक्य की वेबसाइट पर भी सत्तर, आईपीओ सेंट्रल की वेबसाइट पर सत्तर एंड आईपीओ वॉच की वेबसाइट पर सत्तर, चारों वेबसाइट्स पर आप देखेंगे तो सेवेंटी रुपीज़ पर ग्रे मार्केट अभी स्टेबल होती हुई देखने को मिल रही है और चौंसठ परसेंट का मुनाफा, जी हाँ sixty four point eight one percent का मुनाफा आपको पर लॉट पर होता हुआ देखने को मिलेगा। और डेफिनेटली आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, जिनको भी आईपीओ मिलेगा उनको तगड़ा मुनाफा होता हुआ देखने को मिलेगा। मार्केट के सेंटिमेंट्स भी अच्छे और कल एक और नया आईपीओ खुलने जा रहा है, उसका भी डिटेल वीडियो आपको चैनल पर आउट होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you this video.